Let's do question number third of exercise 6.2, that is integer. Question number third is add without using number line. Last question अगर आपने देखा हो तो हमने नंबर लाइन यूज की थी, अब हमें ऐड करना है विदाउट नंबर लाइन। तो हम अपना फर्स्ट पार्ट लिख लेते हैं। फर्स्ट पार्ट है हमारा 11 प्लस माइनस 7। इस क्वेश्चन को करने से पहले मैं आपको साइन का मल्टीप्लिकेशन रूल जो मैंने लास्ट क्वेश्चन में भी बताया था वो बता देती हूँ। जब भी दो साइन हो और बीच में ब्रैकेट हो तो क्या करते हैं, तो देखिए प्लस अगर माइनस के साथ मल्टीप्लाई होता है, ब्रैकेट का मतलब मल्टीप्लाई, अगर प्लस अगर माइनस के साथ मल्टीप्लाई होता है तो माइनस ही आता है। मतलब इन दोनों साइन में से अगर एक भी माइनस है, देखिए दोनों साइन में से एक माइनस है और एक प्लस है तो आंसर हमेशा माइनस में ही आएगा। और दोनों अगर सेम साइन की आपस में मल्टीप्लाई होती है, चाहे प्लस का हो चाहे माइनस का हो, तो आंसर प्लस में ही आएगा। ये देखिए दोनों सेम साइन है तो प्लस ही आ रहा है, राइट। आप देखिए अब इसे सॉल्व करते हैं। 11 एज it is, आप देखिए इन दोनों में से एक साइन माइनस का है तो माइनस ही आएगा 7, और 11 में से 7 जाता है तो कितना बचता है, 4, हमें पता है, राइट। तो 4 आ गया। 11 minus 7 is 4। Let's do B part now. B part क्या है, माइनस थर्टीन प्लस प्लस एटीन, तो ये कितना आएगा, देखिए हम minus thirteen as it is लिखा, अब दोनों साइन प्लस के थे तो प्लस ही आ जाएगा, प्लस एटीन। तो अब देखिए जब भी ऐसा होता है एक वैल्यू माइनस की होती है और एक वैल्यू प्लस की होती है। अगर आपने यहाँ देखा हो तो यहाँ पे भी इसके आगे कुछ नहीं लिखा था साइन तो प्लस की थी, एक वैल्यू माइनस की थी। जब भी एक वैल्यू प्लस की और एक वैल्यू माइनस की होती है तो आपस में सब्ट्रैक्ट कर देते हैं। तो 18 में से 13 गया 5, और साइन हमेशा बड़ी वाली डिजिट का लगता है, तो बड़ी वाली डिजिट क्या है, 18। 18 के आगे प्लस साइन है तो यहाँ पे आप चाहें तो प्लस साइन लगा सकते हैं, चाहें तो नहीं। तो मैं जब भी सिंगल वैल्यू लिखती हूँ तो मुझे प्लस साइन लगाने की ज़रूरत नहीं होती, तो मैं इसलिए प्लस साइन नहीं लगा रही हूँ। तो 5 is the answer. Let's do C part now. C part is minus ten plus plus six nineteen, तो वही लिख लेते हैं माइनस टेन प्लस प्लस नाइनटीन, तो ये कितना आ गया, देखिए minus ten as it is, और हमें पता है दोनों साइन प्लस के हैं तो प्लस ही आएगा, प्लस नाइनटीन। अब आपने देखा होगा एक प्लस की वैल्यू एक माइनस की है, तो आपस में क्या हो जाएंगी, अभी अभी मैंने बताया था सब्ट्रैक्ट हो जाएंगी। तो 19 में से 10 गए 9। अब बड़ी वैल्यू क्या थी, 19, तो 19 प्लस का था तो यहाँ पे प्लस का साइन लगाने की जरूरत नहीं है, तो 9 is the answer. Let's do next part now, D part. तो डी पार्ट है हमारा माइनस टू फिफ्टी plus plus one fifty. तो ये क्या लिखेंगे, ब्रैकेट ओपन करेंगे तो 250 तो माइनस का था, अब 150 दोनों प्लस के हैं तो प्लस ही आएगा, प्लस 150। तो ये कितना आ जाएगा, देखिए जब भी एक वैल्यू माइनस की और एक वैल्यू प्लस की होती है तो आपस में सब्ट्रैक्ट कर देते हैं, तो 250 में से 150 गया इज 100। अब क्योंकि बड़ी डिजिट 250 थी तो उसका साइन क्या था, माइनस, तो यहाँ क्या लगा दिया, माइनस। तो हमारा आंसर आ गया minus hundred is the answer. Let's do E part now. E part is minus three eighty plus minus two seventy. तो ये कितना आएगा, minus three eighty as it is. अब देखिए एक प्लस का एक माइनस का साइन है तो क्या आएगा, माइनस आएगा, प्लस माइनस माइनस 270। अब देखिए यहाँ कोई ब्रैकेट नहीं है, दोनों वैल्यूज माइनस की हो गई हैं। अभी तक एक माइनस की होती थी और एक प्लस की होती थी तो हम सब्ट्रैक्ट कर देते। अब अगर दोनों सेम वैल्यूज, अब अगर दोनों सेम साइन की वैल्यूज होती हैं तो हम आपस में वैल्यूज को ऐड कर देते हैं और साइन जो दोनों का होता है कॉमन साइन वो लिख देते हैं। तो अब इन दोनों को ऐड कर देंगे तो ये कितना आ जाएगा, माइनस का ही आएगा क्योंकि दोनों का साइन माइनस था। Zero as it is, eight plus seven is fifteen, five carry one and six, तो माइनस का six fifty is the answer. Let's do last part now. Last part is minus two hundred seventeen plus minus hundred. अब ब्रैकेट ओपन कर लेंगे तो देखिए two hundred seventeen as it is आया। अब प्लस माइनस, एक साइन माइनस का है तो माइनस लग जाएगा 100। अब हमें दोनों माइनस के साइन लग दिख रहे हैं विदाउट ब्रैकेट, तो आपस में क्या हो जाएंगे, ऐड हो जाएंगे। और साइन किसका, आप चाहें तो ये कह सकते हैं बड़ी वाली वैल्यू का जो साइन है वही लगा लेंगे, तो माइनस का साइन था तो माइनस ही लगा दिया आंसर।